Welcome to my YouTube channel the light of knowledge. आज हम 10th class का chapter नंबर टू का जो है वो अपना सेकंड lecture रिकॉर्ड करने लगे हैं। तो हमने homeostasis chapter स्टार्ट किया था। मैंने आपको बताया था कि homeostasis बेसिकली एक फिनोमेना है, एक प्रोसेस है जिसके ज़रिए हमारी बॉडी जो है अपने इंटरनल कंडीशंस को जो है वो मेंटेन रखती है, चाहे हमारी एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में कोई भी चेंज आए। मैंने आपको इसकी नीड भी बताई थी कि हमारी बॉडी को इसकी नीड क्यों होती है। हमें इसलिए इसकी ज़रूरत होती है क्योंकि हमारे सेल्स को जो है वो ज़रूरत, हमारे सेल्स को जो है ना ज़रूरत होती है एक स्पेशलाइज्ड एक कंडीशन में काम करने की, ताकि वो अपना काम बेस्ट तरीके से कर सकें। ठीक है। अच्छा, अब homeostasis मुख्तलिफ़ किस्मों की हो सकती है। जिस तरह हमने मैंने बताया था आपको ऑस्मो रेगुलेशन होती है, थर्मो रेगुलेशन होती है और उसके बाद एक्सक्रीशन होती है। तो हमने homeostasis इन प्लांट स्टडी कर लिया था। अब हम स्टडी करने लगे homeostasis in human beings. तो homeostasis in human beings में बेसिकली जो है ना हमारे पास थ्री ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं। अब पहला ऑर्गन हमारे पास लंग लंग है, उसके बाद हमारी skin आ जाती है, उसके बाद हमारी किडनी आ जाती है। लंग्स हमें जो है वो हेल्प आउट करती है एक्सक्रीशन में, skin हमें हेल्प आउट करती है थर्मो रेगुलेशन, एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन तीनों में। ठीक है, उसके बाद हमारी किडनी आ जाती है, किडनी हमें हेल्प करती है हमारी एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में। ठीक है, अब हम बारी बारी इन तीनों को देखेंगे। ठीक है, अब आ जाते हैं हमारी skin में। Skin में हमारे पास बेसिकली दो लेयर्स होती हैं। ठीक, पहली लेयर होती है हमारी एपिडर्मिस, दूसरी होती है हमारी डर्मिस। एपिडर्मिस में हमारे पास कोई ब्लड वेसल्स नहीं होती, लेकिन डर्मिस में हमारे पास ब्लड वेसल्स भी होती हैं, सेंसरी नर्व्स भी होती हैं, हमारे पास स्वेट और ऑयल ग्लैंड्स भी होते हैं, हमारे पास जो है फैट सेल्स भी होते हैं और हेयर्स भी होते हैं। अब इन सब का कहीं ना कहीं काम है हमारी homeostasis में। ठीक है, अब आ जाते हैं हमारी role of skin in homeostasis. पहले हम देखेंगे कि थर्मो रेगुलेशन में हमें कैसे हेल्प करती है skin. थर्मो रेगुलेशन में हमें जब हमारा इंटरनल टेम्परेचर हमारा एक स्पेसिफाइड है, ठीक है, हमें पता है कि ऑप्टिमम टेम्परेचर है और उसकी नीड भी हमें पता है कि क्यों है। अब हमारा जब एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में टेम्परेचर चेंज होने लगता है तो हमारी बॉडी, जो हमारा ब्रेन जो है वो जिस जो हमारा कोऑर्डिनेटर है, हमें कोऑर्डिनेट करता है, वो एक्टिव एक्टिवेट हो जाता है और क्या करता है, हमारे डिफरेंट ऑर्गन्स को जो है वो मैसेज सेंड करता है ताकि वो इसको कवर कर सकें। ठीक है, अब आ जाता है हमारी skin किस तरह हेल्पफुल होती है। ड्यूरिंग विंटर सीज़न जब ठंड होती है, हमारा टेम्परेचर बाहर का जो है वो नीचे गिरना शुरू हो जाता है, तो हमारा बॉडी का टेम्परेचर भी थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता है, तो हमारा ब्रेन जो है वो एक्टिव हो जाता है और हमारी skin को मैसेजेस सेंड करता है। अब ये मैस इस मैसेज वो मैसेज क्या सेंड करता है कि इसको कवर किया जाए और हमारा बॉडी का टेम्परेचर फ्लक्चुएट ना करे, मतलब हमारा बॉडी का टेम्परेचर नीचे ना गिरे, 37 डिग्री सेल्सियस या इसकी रेंज के दरमियान ही रहे। अब होता ये है कि हम मैंने आपको बताया कि हमारी डर्मिस में हमारे पास हेयर्स मौजूद होते हैं, इन हेयर्स के साथ स्मॉल मसल्स अटैच होते हैं। अब ये जो गूस बम्प्स होते हैं ना, गूस बम्प्स इस तरह आते हैं कि हमारी ये मसल्स कंट्रैक्ट करते हैं और हमारी ये जो हेयर्स होते हैं ये खड़े हो जाते हैं, ठीक है, जिसको हम रोंगटे खड़े होना कहते हैं, रोंगटे खड़े होना। अब ये क्या करते हैं, ये गूस बम्प्स हमारी स्किन के ऊपर जो है ना हमारे एक इंसुलेटिंग ब्लैंकेट बना देते हैं वार्म एयर का, जिससे हमारा बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रह सके, ठीक है। हमें जो ठंड महसूस होती है वो हमारी स्किन की वजह से ही महसूस होती है, जो हमारे जो है ब्रेन को एक्टिवेट कर देती है। ब्रेन दोबारा हमारी स्किन को मैसेज सेंड करता है कि अब आप इसके इसके लिए एक्शन लो ताकि हमारा बॉडी का टेम्परेचर फ्लक्चुएट ना करे। इसके अलावा भी बहुत से प्रोसेसेस होते हैं हमारी बॉडी में ठंड के ख़िलाफ़ ताकि हमारा बॉडी टेम्परेचर फ्लक्चुएट ना करे, लेकिन आपकी बुक में सिर्फ इतना ही एक्सप्लेन किया गया कि गूस बम्प्स के ज़रिए goose bumps creates an insulating blanket of warm air. ये हमारे इंसुलेटिंग इंसुलेटिंग ब्लैंकेट जो है वो प्रोड्यूस कर देता है, जो कि हमें हेल्प करता है हमारी बॉडी को वार्म रखने में ड्यूरिंग विंटर सीजन। अब आ जाते हैं समर सीजन में। समर सीजन में क्या होता है, जब हमारा इन्वायरमेंट का टेम्परेचर जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है तो ख़तरा होता है कि ऐसा ना हो कि ह्यूमन बीइंग का बॉडी का टेम्परेचर भी चेंज हो जाए, ठीक है। अब उसका हमें नुकसान होगा, हमारे एंजाइम्स प्रॉपरली वर्क नहीं कर सकेंगे, तो हम अपना मेटाबॉलिज्म को कैसे जो है वो मैनेज कर सकेंगे। अब आ जाता है कि अब इसके ख़िलाफ़ हमारी बॉडी क्या करती है। हमारी बॉडी क्या करती है, जब हमारा इर्द गिर्द का टेम्परेचर जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है, हमारी स्किन हमारे ब्रेन के पास मैसेज भेजती है कि अब टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है। अब ब्रेन क्या करता है, वापस स्किन के पास मैसेज आता है कि अब आप जो है ना ऐसा करो, अपने अंदर जो आपने डर्मिस में आपके पास स्वेट ग्लैंड्स है इनको एक्टिवेट कर दो। स्किन ऐसे ही करती है, स्वेट ग्लैंड्स को एक्टिवेट कर देती है। अब वो स्वेट ग्लैंड स्वेटिंग करते हैं जिसके ज़रिए हमें पसीना आता है। अब पसीना, आपने केमिस्ट्री में एक रूल हमेशा पढ़ा है, the evaporation causes cooling effect. Same यही प्रिंसिपल यहाँ पर अप्लाई होगा। जब स्वेटिंग होगी वो क्या करेगी, हमारे बॉडी का जो हमारी बॉडी हीटअप हुई हुई है वहाँ से हीट गेन करेगी और उसके बाद वेपर वेपर्स के फॉर्म में जो है वो इवेपोरेशन होगी और बदले में हमें ठंडक का एहसास होगा और हमारा टेम्प जो हमारा टेम्परेचर बढ़ गया था थोड़ा सा वो वापस अपनी रेंज में आ जाएगा, वापस अपनी हदूद में आ जाएगा, लिमिट में आ जाएगा, जितना हमारा लिमिटेड मतलब लिमिट वाइज है हमारी रेंज है उसमें आ जाएगा। अब आ जाते हैं हमारे पास role of skin in excretion and osmoregulation. हमने थर्मो रेगुलेशन में देख लिया कि हमारी स्किन हमें कैसे हेल्प करती है हमारा टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रखने में। अब हम देखते हैं कि ये कैसे हमारी सॉल्ट कंसंट्रेशन, वाटर कंसंट्रेशन को मैनेज करने में हमारी हेल्प करती है और एक्सक्रीशन कैसे कराती है। मैंने पहले एक्सक्रीशन देख लेते हैं। हमने पढ़ा है हमेशा कि हमारा जब हमारा हमारी बॉडी में मेटाबॉलिज्म होती है तो हमारे पास मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल्स प्रोड्यूस होते हैं जो कि हमें हमारे लिए ख़तरनाक होते हैं, हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। अब हमें उन्हें एक्सक्रीट करना होता है। तो जो हमारे पास थर्मो रेगुलेशन के दरमियान स्वेटिंग हुई थी ना, उसके ज़रिए हमारी बॉडी क्या करती है, उसमें उस पसीने में हमारे पास यूरिया, यूरिक एसिड, सॉल्ट्स और वाटर मौजूद होते हैं। अब यहाँ पर स्वेटिंग में हमारे पास तकरीबन तीन काम हो रहे हैं। थर्मो रेगुलेशन भी हो रही है, कैसे कि हमारा वेपोरेशन के ज़रिए हमारा जो है बॉडी टेम्परेचर दोबारा मेंटेन हो रहा है। दूसरा काम ऑस्मो रेगुलेशन का हो रहा है, वो कैसे कि स्वेटिंग के ज़रिए हमारे पास जिसमें पानी भी है, उसमें सॉल्ट भी है, तो जो एक्स्ट्रा वाटर और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा सॉल्ट हमारे पास होगा वो भी हमारा जो है मेंटेन हो रहा है। तीसरा ये कि यूरिया और यूरिक एसिड जो कि हमारे मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल्स हैं वो भी हमारे स्वेटिंग के ज़रिए बाहर निकलते जा रहे हैं। तो अब तीनों चीज़ों में हमारी स्किन हमारी हेल्प करती है एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में। अब आ जाते हैं हमारे, हम, हमने पहला जो है ना लंग्स पढ़ा था कि लंग्स हमारी, हमने पिछला चैप्टर गैशियस एक्सचेंज पूरा लंग्स के ऊपर पढ़ा, तो वो बेसिकली एक्सक्रीशन ही थी हमारी कार्बन डाइऑक्साइड की, जो कि हमारे पास रेस्पिरेशन के प्रोसेस में प्रोड्यूस होती है। अब क्या होता है, रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो प्रोड्यूस होती है और कार्बन डाइऑक्साइड जहाँ पर प्रोड्यूस होती है वहाँ से डिफ्यूज़ आउट हो जाती है हमारी ब्लड स्ट्रीम में, और blood stream as a carrier उसको होल्ड करता है और उसको हमारे लंग्स के पास ले आता है और लंग्स से वो बाहर की तरफ हम उसको एक्सहेल आउट करते हैं। ये पूरा चैप्टर हमने ला, लास्ट चैप्टर हमारा गैशियस एक्सचेंज इसी पर था। तो यहाँ तक हमने पढ़ा है कि हमने लंग्स भी पढ़ लिया और स्किन भी पढ़ लिया, क्योंकि किडनी एक पूरा एक लेंथी टॉपिक है तो उसको हम नेक्स्ट लेक्चर पे जो है वो पेंडिंग कर देते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिएगा, और अगर आपने मेरा चैनल अभी ज्वाइन किया है तो उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।